आज हम करने जा रहे हैं एक वेडिंग स्पेशल डिश। शादियों में ये ट्रेडिशनली बनती है which is called Nizami Dum chicken. तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने होल चिकन ले लिया है। इसे क्लीन करने के लिए एक इंपॉर्टेंट टिप, इसको कम से कम 10 मिनट तक नमक के पानी में या विनेगर के पानी में इसको छोड़ दीजिए चिकन को, और 10 मिनट के बाद ड्रेन आउट कर लीजिए, सारी इम्प्योरिटीज़ चिकन की बाहर आ जाएंगी। तो चलिए अब इसको करते हैं मैरिनेट। इसमें मैं ऐड करूंगी दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच कोई भी रिफाइंड ऑयल जो आप यूज़ करते हैं, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच जीरा पाउडर। इसमें लाल मिर्च हम थोड़ी सी और ऐड करेंगे। इसमें हम डालेंगे 400 ग्राम्स ऑफ दही। इसमें ऐड करेंगे हम एक चम्मच नमक। इसको हम अच्छे से मैरिनेट करेंगे, चिकन को मसाज देंगे। चिकन मैरिनेट हो चुका है, इसको हम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे। इसमें हम लेंगे 100 एम एल देसी घी। चलिए अब कुछ ऐड करते हैं अपने Nizami Chicken में मसाले। इसे मैं कहती हूँ ट्रेजर बॉक्स। एक शेफ़ के लिए सबसे बढ़िया ट्रेजर बॉक्स यही होता है। मोटी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च, स्टार एनीज, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार लौंग, जावित्री का फूल, दो साबुत लाल मिर्चें, तेज पत्ता, और साथ में हम ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। हमने जीरा ऐड किया, तेज पत्ता, जावित्री, दालचीनी, दो साबुत लाल मिर्चें, स्टार अनीज, मोटी इलायची, दो छोटी इलायची, कुछ लौंग और काली मिर्च। अब इसमें हम ऐड करते हैं चिकन। अब इसको हम पकाएंगे पाँच से सात मिनट तक हाई फ्लेम पे, जब तक चिकन अपना कलर बदल नहीं लेता। ये देखिए, हमने इसे कहते हैं बरिस्ता। प्याज को पतला पतला काट के इसे फ्राई कर लीजिए। एक टेक्निक बता रही हूँ कि प्याज जल्दी कैसे फ्राई होंगे। प्याज लंबा लंबा काटिए, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कीजिए, मलमल के कपड़े में प्याज डालिए और निचोड़ लीजिए। एक्सेस वाटर ड्रेन आउट हो जाएगा, तो प्याज जो बचेंगे उनको आप फ्राई कीजिएगा। पाँच मिनट में, टोटल पाँच मिनट में आपका प्याज एकदम ब्राउन होके तैयार। तो ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स हमारी डिशेस में आपको मिलती रहेंगी। So keep following our channel and do comment कि कैसी लगी आपको हमारी टिप्स। ने लिए हैं बीस से पच्चीस भीगे हुए बादाम। बादामों को भिगो लीजिए। अच्छा, अगर आपको बादाम भी जल्दी भिगोने हैं और छिलका जल्दी उतारना है तो इनको गर्म पानी में भिगोइए। देखिए छिलका एकदम से ऐसे करेंगे और छिलका बाहर आ जाएगा। तो एक और इम्पॉर्टेंट टिप मैंने आपसे शेयर की। अब इसमें हम ये डालेंगे बादाम, एक sip water, just one sip, और इसको ब्लेंडर में ब्लेंड कर देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे फ्राइड अनियंस, जो बरिस्ता हमने बनाया था। दो से तीन प्याज ले लीजिए, दो बड़े साइज़ के प्याज या तीन मीडियम साइज़ के। और साथ में हम ऐड करेंगे इसमें कुछ रिचनेस जो है बादाम का हमने दरदरा पेस्ट बनाया। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
देखिए, एकदम ग्रेवी थिक और रिच हो गई बादाम डालने से। क्या बढ़िया टेक्सचर, कलर। अब इसको हम 15 मिनट के लिए सिम पे ढक के पकाएंगे। अभी तक मैंने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया है, ज़रूरत भी नहीं है अभी। इसमें अब मैं ऐड करूंगी थोड़ा सा नमक। अब मैं इसमें ऐड करूंगी आधा कप गरम पानी। गरम पानी एक इम्पॉर्टेंट टिप मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। हमेशा प्रोटीन बनाते हुए कोई भी चिकन, मटन, कोई भी आप नॉनवेज डिश बना रहे हैं उसमें हमेशा गर्म पानी ऐड कीजिए। उससे आपकी डिश का कलर, टेक्सचर एंड फ्लेवर तीनों ही बहुत अमेजिंग आएगा। तो ये टिप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए अब इसको हम ढक देंगे और इसको सिम पे 15 मिनट के लिए पकाएंगे। चलिए चिकन को चेक करते हैं 15 मिनट बाद उसके क्या रंग रूप है। वाह जी वाह, क्या खुशबू आ रही है, बढ़िया। ग्रेवी भी इतनी बढ़िया मस्त तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे इसको और टेस्टी बनाने के लिए। चिकन अच्छे से गल चुका है। इसमें मैं ऐड करूंगी एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का अगर फ्लेवर आपको बढ़िया लाना है तो उसको भून के क्रश करके अपनी डिश में ऐड कीजिए। और साथ में हम ऐड करेंगे कुछ कटा हुआ धनिया और ऐड करेंगे हम आधा चम्मच गरम मसाला। अगर आपको गरम मसाले, होममेड गरम मसाला की रेसिपी देखनी है तो आप हमारे Indian Cook Book चैनल पे देख सकते हैं। चलिए अब इसको हम पकाएंगे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। इसको ढकेंगे और तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। चलिए चेक करते हैं चिकन को। वाह वाह वाह, इतना ही अमेजिंग कलर और टेक्सचर आया है हमारी डिश का। चलिए सर्व करते हैं चिकन को। बहुत ही बढ़िया कलर टेक्सचर आया है हमारी डिश का। इसको सर्व कीजिए लच्छे पराठे के साथ या क्रिस्पी तंदूरी रोटी के साथ। स्पेशल Wedding डिश है ये। ये देखिए इसका रोगन कितना बढ़िया तैयार होके निकला है, क्योंकि ये डिश अच्छे से भूनी गई है, अच्छे से पकाई गई है। हमारी wedding special dish Nizami chicken बनके बिल्कुल तैयार है। अगर डिश अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए कि कैसी लगी। और अगर कोई भी क्वेरी है तो मुझे डीएम कीजिए मेरे इंस्टाग्राम हैंडल प्रियंका अंडरस्कोर भाटिया पे। डिश ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी है। एंजॉय।